विए अर्श लेटिंग 15 अगस्ट 2021 और यह हमारा 15 अगस्ट की हम लोग अभी सेल रिटर नीस से चल रहा 2021 ठीक है तो यह हमारा आजादी का जो है सो आपका समय है और जो है सो हम को आप लोगों को पता है कि जैसे हम को 15 अगस्ट कि 9045 को हम लोगों को अजादी मिली ठीक है तो हम यहां पर हमरा एक प्रयास है कि ब्रीफ हिस्ट्री हम लोग यहां पर डिस्कॉस करने जा रहे हैं जिसमें आपको पता चलेगा कि हमारी अजादी कैसे मिलिए और एक नौर्मल आदी को भी जानना चाहिए कि हमारी इतिहास क्य नहीं है यह जनरल अवरनेस के लिए है कि हरेका आदमी को समझना चाहिए जानना चाहिए कि हमारे देश की अजादी हमें कैसे मिली है और हमें उन सहीदों को जो हैसो सड़धांजली देना चाहिए और उनके बीरगाताओं को हमें याद करने का इस दीन है तो हम लोग जो है नहीं पता है लेकिन जो भी हो चुका है उसके अधार पर हम लोग फ्यूचर इसके अनलिसिस करेंगे तो एक छोटा सा ब्रीफ हिस्ट्री है मुझे आसा करते हैं हमके आप लोगों को यह पसंद आएगा ठीक है तो चलिए हम लोग सुरू करते हैं तो अब यहां पर है कि यह स अरास्ट हो गया और देर पाकिस्तान वाला यह पूरा इलाका हो जाता है तो आपका जो है सो इसको जैसो आपका सिंद्व घाटी सभ्यता या इन्डस बेली सिविलाइशन के अगर बात करें अगर तो यह जो है आपका लगवाज जो है से आपका 2220 तक या ऐसे बोला जाता है कि 1500 से 22 कोई बोलता है कि 1500 से 2720 तक था ठीक है और यहां पे आज जो हम लोग घर देख रहे हैं आज जो समाज में जो आज टाउंसिप डवलप हो रहा है जहां पर बढ़िया पीट बना रहता है नालियों के ववस्ता र तो उस टाइम पे था और यहां पे रोड की किनारे सरक बने हुए थे रोड के किनारे घर बने हुए थे रोड एक दुसरे को 90 डिग्री पर काट रहे थे और जो है सो एक बड़ा सा बहल का तो आज जो हम समाज में घर देख रहे हैं वह आज से 2700 साल की बात नहीं हो गए 2700 साल यह हो गए और जो है सो आपका यह हो गया लगभग 4800 साल पहले हमारे यह स्ट्रक्चर भारत में था ठीक है तो इन्स बड़ी सिबलई पहलेशन कहा जाता है कि एक सेकुलर सब्चै ता कॉलद राजा नहीं था आप रहें एसा कहा जाता है कि बनिया समाज का रूल ठा और जो गैबाड़ी लोओं पहल रूल करते थे वह ठीक है कोी मन्दिर मिला है नियक्श सब् soph Chrome पहां प्र webinar स Congressman Ballapartis to be a disaster मिला हुआ से जय सके बाद में का कि ंव선 यह सब्तार पहले सब्ण थी और यह वही घातःना जाया के आत्या को अधिक्रणा수राणार की ्यान धेल लोन के आशनला में और समय में। पानी हो सकता है तो आप जहां भी सब्वेता के बात करेंगे वहां पर नदी किनारें सब्वेता होती है तो आपका एक छोटा से यहां पर यह हिस्ट्री है कि सुचिए कि आज जो हम घर में रहते हैं से 4700 साल पहले भी लोगों ऐसा घर बना कराते थे ठीक है तो यह जो है सो हमें आप इसमें तीन फेज करें फेज फेज बान हो जाता है तो उसका अभी अपने आपको गौर्व मानना चाहिए कि वल्ल्ड में ऐसी कोई सब्वेतान नहीं है जो उतनी पूरानी थी लेकिन हां जैसे आपका उसी टाइम के कुछ सब्वेता वेले टोगेशने जैसे आपका इजटी की सब्यता हो गई अपको पता है कि आपका 152 से लेकर के 1000 हीज हो गया आपका आपका आप कहा जाता है और 1500 को पोस्ट आरें बात पता है तुड़ा है तो अब देखिए यहां पर यह बाइस सो बीसी सी लेकर के 15 सो बीसी के बीच में ऐसा कोई टाउंसी डवलप नहीं होता है तो इसका रिजन के है आज तो कोई बता नहीं पाया है या तो यह सारी लोग मर गए होंगे जो हां के निवासी थे कुछ ऐसा हुआ हो गया हमारी कुछ भी हो पूरे लो लोग देखें तो आपका यह जो है सो आपका इधर जो है यह भारत देश हो जाता है ठीक है यह भारत देश हो जाता है इधर यह पाकिस्तान हो गया ठीक है इधर जो है सो यह अफगनिस्तान हो गया और इधर जो है सो इरान हो गया तो आर्यान इधर से आ रहा है ठीक है आर यह गहां तो मित्वारात टान सुने इसाथ मतुते हैं तो यह ज Gibson करका िशियोंगे खुल खते धुलियों करते अता है कि चरणे के लिए पहले भाइशा थे इंडिया में लेकिन इन जब यह आपका पंदराइस तो उस टाइम पे इंद्र सबसे बरे देवता थे और उस टाइम पे आपके महादेव नहीं आये थे महादेव कोई सबूत नहीं मिलता है उसके बाद में आपका ब्रहमा कोई सबूत नहीं मिलता है और उसके बाद में आपका महादेव ब्रहमा और विशनु का कोई सबूत नह सब्सक्राइब नहीं थे क्योंकि देवताओं को जितने भी देवता हैं उनको जो है सो आदमियों ने अपने हिसाब से क्रिएट किया है सिंपल सी बात है और हम यह आपको ऐसे नहीं बता रहे हैं यहां पर इंदर एक सबसे बरसाली देवता थे क्यों कि उस टाइम पर बारीस होती थी बारीस जब होती थी तो लोग को पता नहीं थे कि बारीस का रिजन क्या है तो इसको इंदर को पूजा करते थे बारीस नहीं होने पर अब बारीस ज्यादा होने पर इंदर को पूजा करते थे इंदर उस टाइम पर महान थे और इसके बार पानी के दें होता थे वायू थे हवा के दें होता थे तो वरून हो गया नसात्ते हो गया यह लोग थे ठीक ह और सौम थे, तो सौम के पूजा में जो हैसो दारू की चरहावा होता था, ठीक है, और वह दारू जो हैसो महुआ उगरा का बनता होगा, मेरे हिसाब से, तो अब यहाँ पे देखिएगा, कि जो हैसो आर्यान और पोस्ट आर्यान के बाद किया जाता है, यह भारत में जब इं आज रहे थे, आने बाद इंडान और लेकिन प्रते आर्यान के बाद ख़िखनी से, अब लोगने, तो वैद से, गवरत आट दो जो लोग थे वो आदिवासी लोग थे ठीक है तो जब इधर से इंटर करें तो आपको पता है कि इधर से इंतर करें हैं ये लोग आगे बढ़ते आए आपको पता है लौइन में लौट रहा है तो अप twegehen है बिश्त करते हैं। कटाई होती है और यहां लोग बस जाते हैं। तो आपका अच्यों यह होगे आरेयन का काल और पोस्ट अर्यान और लिवस्त करनल अर्द बाद में इस चीज को भास वे लिख दिया गया उसके पर यजू वेद को अधरत पहले आपको येगा और इनका इन चारबेद हो जो है सो मूल है वो विदान्त है ठीक है विदान्त है जो आपको इन बेदों का जो है समूल बाद में लिखा गया जो रिसी मुनियों ने लिखा भारत के ठीक है रिसी मुनियों ने लिखा इसको ये बाद में आता है ठीक है तो आपका बेद हो गया और फिर बेदान्त हो गया तो इस बेद में जो चार धर्म माने गए, जो चार वर्ण माने गए, जो हैसो बैस हो गया, च्छत्री ये हो गया आपका, तो ये जो हैसो आपका, ये ब्रह्मन हो गया, ठीक है, आपको जो हैसो काम के अधार पे था, उस तेम पे ब्रह्मन हो गया, और ये जो हैसो च्छत्री टिवाइड हो गया ठीक है बर्मान च्छेत्री बैस और सुधर लेकिन उस ताइम पर जब आरेन आया थे भारत के जो आदिवासी लोग थे तो उस ताइम पर चुकि यह लोग गोरे लोग और आदिवासी लोग काले थे इंडिया के लोग लगभग काले थे आपको ओरिजनल किया था कि पहले पूरे लोग काले होते थे लेकिन जब इन से साधी होने लगा तो चैंज होके गहुआ हो गया और कुछ लोग आज भी एक दम प्यूर गोरे दिखेंगा कुछ लोग गहुआ दिखेंगे तो जीन्स का इंटर चैंज है ठीक है तो साधियां जो बड़े अधिवासी कबिला का सरदार से इन लोगों के घर में साधिया होने लगी और जो यही लोग जो थे जो छोटे उनके सरदार के नीचे बाले लोग थे इनके पीछे काम करने लगे ठीक है और एक समाज की रचना होती है ठीक है तो आरेयन का यह हो गया पोस्ट आरेयन में जो आप करता है, आपको समाज को तो सुसाइटी को कैसे गवर्न करना है, कैसे चलाना है, उसके लिए रूलाता है, ठीक है, पोस्ट आरेन, इसमें देखे, अगर हिस्ट्री आप देखी गा, तो एक टॉपिक पे एक बूख हो जाएगा, इतना हिस्ट्री भास्ट है, लेकिन हम लोगों को एक ब्रीफ हिस्ट् रहा है, ठीक है, उसके बाद फिर जो है, अब यहाँ पे पहले अंग्रेज जब भारत में आये थे, तो बुले थे कि भारत में कोई रिपब्लिक नहीं था, मतलब गंतंतर नहीं था, लोगों के सासन नहीं था, लेकिन यह गलत थे, क्योंकि आप देखिएगा, कि यह गंग जो भी जितने भी रहे हैं, बिंदु सार हो गए, आजात सत्र हो गए, यहाँ राजार राज करते थे, और भगवान बुद्ध के पिता जी जो थे, वो साके कलान के थे, वहाँ पे रिपब्लिक था, लोगों का एक कमिटी रूल करता था, ठीक है, तो अब यहाँ पे जो है जो है यहाँ रहा है, यहाँ पे उनन मित भारत में बहुत द भन है, बहéma है बहुत अच्छा देश डेश मुद्ध कर दिश हो साब ने वहां तरफेंग और आयूर कुल कर दो थे, जो थे, आपको अपर्छा अ कर्मण करना है, पता था, बहुत था है वहाँ भारत है, लो अ अमर बन जाएंगे तो यह आकर्मन करने आता है जब यह कर्मन करने आता है आपको external attack के अब हम बात करने लगे हैं तो जब यह कर्मन करने आता है तो आता है भारत में जीतता है तो सिंधु के आसपा सिंधु को क्रोस कर लेता है क्रोस करके जब आता है तो यहाँ पर पहला तक कोशिस करता है तो चनक के क्या है यहां पे चनक के जो है सो यहीं कराने वाला है तो यहां जो है सो देखता है तो बोलता है यह तो पुरे भारत को फिर से पकर लेंगे और बहुत चनक के बहुत बिद्वान आदमी थे तो वो यहां से भाग के आते हैं यहां पे मगद में कि भ तो पता करवाता है को ऐसा सादू है का जो अमर बना सकता है तो ठीक है एक सादू को भीजता है तो वो सादू ध्यान में है तो कुछ नहीं कर पाता है lanzakun के बहुत कहते हैं कि हमारे सरदार के प़स ISS कर顷 जह लिए आनकों मिलना है वहां पर उसको बोलता है कि हम अमर होना है तो आप काम कि जैर्स यहां से 3 किलॉमेटर इन्धर जाईए एक पनी पिके अमर हो जाईएगा तो यहां पर क्या होता है कि एक को ऊगऊ दोशों बेख कर ने क् मुझे से 되어 5 से नियर कि दोह रोगी द्यूच क्शे कर हम पमनों कर पार कि तो को इन घरीक रिखिए नियक makers learnt तो वह कहता है कि देखा मैंने इस पानी को पी था अब मैं हजारों साल से जिन्दा हूं, क्या तुम मैं मरने कुशिस कर रहना, और नहीं हिपा रहा हूं, क्या तुम यह ऐसा जीवन चाहते हो eighth dinner ईलगेंडर सोचता है, बोलता है मैं इस जीवन नहीं चाहता अलोह रोट जाता है, ठीक है, तो यह Alexander के अटेक था, उसके बाद में एक नया रास्ता बैपार का देखिए कहीं भी दो जगा के अगर दो जगा लड़ाई होती है तो जाहिर से बाद जानमल की दहानी होती है लेकिन एक नया बैपार का रास्ता खुल जाता है और समाज और संस्कृति का एक्षेंज होता है समाज और संस्कृति का यहां पर एक्स्चेंज होता है, ठीक है, तो यहां पर बैपार का एक स्याधन बन गया, और यहां की कुछ समाजिक या संस्कृति हमारे में आ गई, हमारे वाले यहां से बैल भेजता है, हाथी भेजता है, पहली बार इसने हाथी देखा था, सिकंदर ने, पहली बार उसने सम बन होता है जह सो हम पार्ट वन को बोलते हैं जब जो है सो आपका बी सी में होता है पार्ट टू जो है सो एडी में होता है मेडिवल इंडिया के टाइम पर हम बात कर रहे हैं आपे ठीक है अब पार्ट तीन जो होता है वो आजादी के समय में होता है ठीक है यह तीन आंदुल कि अगर यह आप खोगा तो दिक्कत अगर चोट्र आप ग्रेड यह लाइब अगर कल्चर नहीं होगा और चन्ट एंडिया में चले जाएंगे और अंग्रेज आपको जैसे आके और 200 साल तक या फिर जो है सो मुगल या मुसलमान लोगा के 200 साल तक यहां पर सासन करते हैं क्यों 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 कि साइंस डिग्रेड हो गया अगर आपका साइंस है स्ट्रोंग रहे तो आपको समाज बाहने की छमता होती है ठीक है भक्ति अं अपने अपने थार्म यहीं से निकलता है और पूरे 200 में अपना जो है सो मिसाल कायम करता है और सायद ही ऐसा कोई धर्म होगा उस टाइम पर जो इतना बड़ा चेतर को कभजा किया होगा और वर्ल्ड का कोई ऐसा धर्म नहीं है एक क्रिस्चन और मुसलिम धर्म को छोर के ह हिंदी धर्म यहाय तो ज्जादा विकास नहीं किया जितना की बहुत धर्म किया था लेकिन उसमें रड़ेक धर्म में एक साहिमा तो समाज में इसे क्या होगा। आप समझ रहें कि हम पूजा नहीं कर रहें, नहीं, आप समझ रहें कि हम पूजा कर रहा हैं। भगवान की पूजा ऐसे नहीं होती है, भगवान की पूजा एक इनसान का इंटरनल रेल Verf antic allo से होता है इस चीज को मानना चाहिए कि आपका जो हैसो दिखाने और पूजा पाट करने से कभी कुछ नहीं हो सकता आपका आप से वेंग जा कर रहे हैं मंदिर में तो आप पूजा कर रहे हैं लेकिन आप 25 लोगों को खाना कहिला रहें दिखा रहें कि हम इतने बड़े हैं त करते थे तो हैंकि परपशम्न करते हैं घर जर्द तजा करते हैं और फिर उससी पैसा जग करते हैं गंगा अस्नान करे कि हमरा इससे खतम हो जाएगा यह सब धकोष लई वाले बाते हैं आपको अगर आपको पूझा करना है भगवान को मानना है तो इंटरणल है, आपकर दिल से मानिये। आप स्वैंग जाईम मंदिर में पूझा कर गया है, आपका और भगवान की बिच में कोई तीसरा नहीं आना चाहिए। अगर कोई तीसरा आ रहा है मतलब समझे कि आप जो है सो उस भगवान से मिल नहीं रहे हैं आप किसी तीसरे से मिल रहे हैं आप और भगवान के इंटरनल लिएसन होता है चुड़िए यह सब चीज़ें बहुत अंदर की बात है चलिए उसके बाद गुपता काल आ जाता है बहुत अच्छे बनने लगे तो उस रम पर और समाज समरीथ हो गया था समाज समरीथ हो गया था समाज सम्रीथ हो गया था और मतलब किज़ें झ örषि और आपको कहा जा तो समgg्रुम्भुत के अगर सब्श में ठीकिया चैनल यह जीज़े स्वाट यहां तटिक बाद हम झी दिखेंगे चोल हो गया चेर हो गया और और final के इ epididy अमीय मेरी इन्ट के त्वर हूति है यहां पटार आundhra और Smidna है कि यहां पर भी तीन संगोस्ति हुई थी तो पहला संगोस्ति मैं चौख कहा गया कि भगवान वान थे में तूसरी म WHY फूरत लीडीब्ड में तता जो दस्य वाले में त्थैनल में चोंग भी ते अट से आप देखिए अन्द बिष्वास में भर गया। और इसका Congressman होगा। तो कहीं न कहीं साइस का विकस हो everything गये त सप्भेत हो तो इस साइड में आ हone के प्रफफभ जो यहां पर जोओ से बुद न्यृम के हैं घृबरतिPO देश में इसलिए क्यों कि यहां पे हिंदू लोग आपस में रनने लगे सुसाइटी डिवाइद हो गए तो यह मोटा मोटी हिस्ट्री यहां की मेडिवल इंडिया की इसमें भक्तिकाल आता है थीक है भक्तिकाल जो है सो इसमें मिरा बाई और सारे लोग आते हैं सूर्दास उसके बाद modern India के हम बात करेंगे ठीक है तो modern India में भी दो है modern India के सुरुवात होती है 1757 के जहाइसो प्लासी के जूद से यह बंगाल में प्लासी का वार होता है जिसमें जहाइसो सुराजु दौलन नया लर्का जहाइसो वहां का नवाब बना है और उसकी फूआ और जहाइसो आपका दौलन नया लड़क है तो यहाँ पटराज़ आपका सैन्टावन पोछे कर दूसरा जा रहारा है तो हम पहले सर्म्पणाइबर यहाँ पर भी होगना में प्रूप्त करता है annex बड़ा दुख होता है और वह जलने लगते हैं जलन में जो परले मैं को फ्रेसर टालते हैं जिन्होंने इस आजादी को हमें दिलाई है उनके बारे में हमें जो सबसे पहले जो लोग थे राजा राम मोहन राए को थे राजा राम मोहन राए के कहा जाता है कि आठ भासाओं के जानकार थे और उनकी मम्मु उनको 14 समाज में बडलाव लाना चाहते थे और समाज सूपर इस्टिशन से अंद्विस्वास्त घिरा हुआ था तो मम्मी उन बच्पन में साधी हो जाती थी लड़कियों की और पती मर गया तो सती हो गया उसको जला दी तो पता उत लाइफ खतम हो गया दूसरा चीज था कि लड़की जरम लीत उठा के समुद्र में फैक देते थे ठीक है उसके बाद में एक आदमी पचास साल का बुड़ा है चार और सबस््रत के साथ साधी कर रहा है लगतार साथी करते जा रहा है तो यह सब था इसको सदाजर्म मोजण ने इसको विरोद्किया और समाज में जो सोउ एडुकियमशन के अस्तर बढ़ाने कोशिस की, ठीक है। तो इये हो गया, उसके बाद तीरो दिवेना ट्रिगोड आ गया, ठीक है, दिवेना ट्रिगोड आ गया, इन्होंने कुछ काम किया, इन्होंने बोला कि समाज को कैसे बराना इसके बारे में उन्होंने काम किया उसके बाद में जो है सो फिर चालू होता है और बंगाल से ही चालू होता आपको याद रखना चाहिए बंगाल और इधर अंग्रेज का सासन है और इधर तीन जगा उनकी प्रसेडेंसी थी तो यही कि ले दिखते के लिए।। सब्सक्राइब करें और यहां पर इंडिया नेशनल कॉंग्रेस के अस्थबना होती है यहां पर दादा भाई नरजी हो गए अगरी से पैसे बहुत वाल ओध माल भी यहां बाद में आते हैं यहां क था कि अगरें में को बताएं लिए और मीटिंग करते यह हो आ लाइन से करते थे कि हमारे लिए कुछ कर दो देश के लिए कुछ कर दो लेकिन अंग्रेज तो प्रिडिटर्वाइन से थे वो ज्यादा कुछ करते नहीं थे तो बाद में जब 20 साल हो गया जो नए नए लड़के आ गया थे जैसे आपका बाल के गदर तिलक हो गए लाला लाजपत रह हो गये विपिन जंद पाल हो गए ये लोग बहुत के हैं इसे तो कुछ होगा नहीं है अब ये लोग इनको मॉड़ेट नए वाड़ेट का रहा गया नए वाट आ को एक्स्टरमीट का रहें और एलोग जो मतलब की काफी ज़्यादा जो है तो आंदूलन का रही है ता इसको लेकर के जो है सो एक इन्ट लोग बिफर गए और अनाई से साथ में कॉंग्रेस जो है दो पार्ट में डिभाइड हो जाती है ठीक है आपको अहां कुर्सी खुब चलता है सूरत में और यहां पर जो है सो अंग्रेज इसको मोका मिल जाता अंग्रेज खुब मारते अब फिर जो है सो कॉंग्रेस को एक्च्वल में गांदी जी का भीव जो था वो मास को लेकर चलने का था कि पूरे जब तक समाज के सारे बर्ग के लोग एक साथ नहीं आएंगा तब तक हमें आजादी नहीं मिलेगी ठीक है इसी बीच में अनई से पंदरा से लेकर के अब की खुब कुर्बानियां हो रही है यह थारा से अलग है औरिखती के Ό θα गलती कि तिल exp कभी नाम आता है चापकर बंदू कभी नाम आता है Saaawankar Ji का भी नाम आता है और यह सारी लोग जो है सुध्द मतलब की मो है उस राज वीहरी बोस्ट जो हो गए और उसी एक धरा हो गादी का हो गया है और यह और सो समस्ते गादीजी की धोट अलग था गादी जी का थोट था हुए एक रहां हम अथियार उठा लेंगे और अंग्रेज समझीट नहीं पाएंगे, दो दिन में मार्ग खतम कर देंगे, वह भूले हम अथियार उठाएंगे नहीं, हम अपनी बाते कहेंगे, तुम आज नहीं करोगे, कल दस दिन बाते तो सुनोगे, जब पूरा मास में, जब थोड़ था और जो अजादी को लिकेता हुए वह ऐसा भारत के कोई लीडर नहीं हुआ अगर कहा जाए सच्चाई में कि जो जर्मनी गया रसिया गया और फिर जो आपका जपान गया और इतना बारा फोर्स को मुबिलाइज करके भारत पे जो अंग्रेजी खिलाफ अटेक कर कर देते हैं गाधिजी को कि गाधिजी ऐसे थे वैसे थे गाधिजी जिन परिष्टितियों में काम किये उस परिष्टितियों में हम और आप काम नहीं कर सकते हैं और यह लोग तो यह लिडर जैसे आपका माता गिनी हाजरा करके हैं यह के असम साइड में आप जाईएगा सीधे गोली खा लिए बिहार की कुछ लोग थे जो सीधे गोली खा लिए ऐसे हजारों लोग हैं जिनके बारे में कहीं ही हिस्ट्री में लिखा नहीं गया है और ऐसे सरकार को हिस्ट्री लिखना चाहिए कि भाई ऐसे लोग जो हमारे देश के लिए लड़े हैं आज जो हमारा कु लिए पर ऑप इसे दिखाने वाली बात आती है तो इनक्वाली टो जाती है और समाज जो है एक तरह से कहा जाए तो बंधन मतलब की एक दूसरे से डिरेक्शन में जाने लगता है और एक होड सी लग जाती है और पिर्थवी पर तो हर चीज लिम्टेड है नहीं तो यह क्या होगा एक दिन खतम हो जाएगा और आने वाले पीड़ी के लिए हम लोग कुछ नहीं कर रहा है तो यह जो यह सारी जो चीजे हैं हमें इन जो बिर सपूत हैं जो भारत देश को अजाद करा हैं उनकी बानी को याद रखना चाहिए अपने आपको सेल्फ कंट्रोल करना चाहिए और भारत देश में आने वाले जनरेशन के लिए हमें बचा कर रखना है और जितन को एक बढ़िया देश बनाने के हिसाब से सोच से काम करेंगा उस सोच से आगे बनने के हमें जरूरत है ठीक है तो आज के हमारे इस सो में इतना ही है जै हिंद जै भारत